क्या आपको ऐसा लगता है कि hair oiling करने से ज़्यादा बाल गिरते हैं तो इसलिए आप hair oiling करना बंद कर देते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत बात है। जब आप सही तरीके से अपने बालों में hair oiling करेंगे तो आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। तो मैं आज आप लोग को सही तरीका बताऊंगी hair oiling करने का। आज मैं कौन सा तेल का यूज कर रही हूँ अपने बालों में लगाने के लिए, वही पहले मैं आप लोग को दिखा दूँ ताकि कंफ्यूजन दूर हो जाए। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं कि चार से पाँच चम्मच मैं तेल ले ली हूँ। अब ये कौन सा तेल है जो मैं अपने बालों में लगाऊंगी। इस तेल को मैं अपने घर पे बनाई थी और इसका रिजल्ट मुझे इतना अच्छा मिला है, तो आप लोग इसे बना सकते हैं। इसका पूरा वीडियो मेरे चैनल पर है। अगर आपको इसके डिटेल में जानना है कि इस तेल को बनाना कैसे है, इसमें मैं क्या क्या यूज की हूँ, तो जाइए आप लोग मेरे चैनल पर वीडियो है, आप लोग देखिए और इस तेल को बनाइए। जब आप इस तेल को बनाकर पूरे सर्दी अपने बालों में लगाएंगे तो आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। तो प्लीज़ मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग इस तेल को ज़रूर बनाइए और अपने बालों में यूज करिए। सबसे पहला स्टेप है कि जो भी आप तेल यूज कर रहे हैं उसे आप हल्का गुनगुना करिए। हल्का गुनगुना करके अपने बालों में लगाएंगे तो आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। तो मैं यहाँ पे नारियल का तेल ले रही हूँ, तो मैं एक चम्मच भर के नारियल का तेल ले ले रही हूँ। नारियल का तेल हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, तो नारियल का तेल आप यूज करिए। नारियल का तेल इस समय जम जाता है, लेकिन उसे जब आप हल्का गुनगुना करके अपने बालों में मसाज करेंगे तो आपके बालों में डैंड्रफ नहीं होगा, आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी, आपके जो हेयर फॉल की समस्या है वो भी कंट्रोल होगा। तो नारियल का तेल आप जरूर यूज करिए। आप कोशिश करिए कि उसे हल्का गुनगुना कर लीजिए। तो तेल मैं आप लोग को दिखाई थी जो घर पे मैं बनाई हूँ, उसी तीन से चार चम्मच इस तेल को मैं ले ली हूँ और एक चम्मच भर के नारियल का तेल था। इन दोनों को मिक्स करके मैं हल्का गुनगुना कर लूंगी। हल्का गुनगुना करने के लिए आपको डायरेक्ट गैस पे नहीं गर्म करना है। इस तरह आप एक पतीला में पानी ले लीजिए, गर्म पानी होना चाहिए। उसके बाद से कटोरी में जो आप तेल रखे हैं उसको उस पे रख देंगे तो हल्का गुनगुना हो जाएगा। डायरेक्ट आपको गैस पे गर्म करके अपने बालों में नहीं लगाना है। जिस तरीके से मैं यहाँ पे गर्म कर रही हूँ इसे, उसी तरीके से आपको हल्का गुनगुना करना है। ज़्यादा गर्म भी नहीं चाहिए, बिल्कुल हल्का गुनगुना होना चाहिए। तो ज़्यादातर लोग मिस्टेक करते हैं तो इसीलिए उनका हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है। अगर आप सही तरीके से अपने बालों में hair oiling करते हैं तो आपको कोई समस्या नहीं होगा, आपका हेयर फॉल भी नहीं होगा। तो आपको सबसे पहले अपने बालों में कंघी कर लेनी है। मैं हर वीडियो में आप लोग से share करती हूँ कि आपको अपने बालों में पहले कंघी कर लीजिए ताकि आपका बाल ज़्यादा उलझे ना। मैं एक ही बात हर वीडियो में बोलती हूँ ताकि आप लोग इसे फॉलो कर सके। तो सबसे पहले आपको अपने बालों में कंघी कर लेनी है। तो मैं यहाँ पे कंघी कर ली हूँ। अब मैं कोशिश करती हूँ कि हफ्ते में दो बार मैं अपने बालों में हेयर ऑयलिंग करती हूँ। जब भी मैं हेयर ऑयलिंग करती हूँ तो रात को करती हूँ ताकि पूरी नाइट मेरे बालों में तेल लगा रहे। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो तेल मैं ली थी उसे मैं अपने बालों में मसाज करूंगी लेकर के। तो थोड़े थोड़े बाल को मैं पार्टीशन करूंगी, उसके बाद से इस तेल को लेकर हल्के हल्के हाथ से हमें मसाज करना है। तो मैं अपने बालों में इसे लेकर मसाज करूंगी।
अगर आप इस तरीके से hair oiling करते हैं तो आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी, आपके बाल दुगनी रफ्तार से बढ़ेंगे, घने होंगे, काले होंगे, लंबे होंगे, आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। आपके बालों में डैंड्रफ की भी समस्या नहीं होगी। जब आप तेल को हल्के गुनगुने करके अपने बालों में लगाएंगे तो आपको डैंड्रफ की भी समस्या नहीं होगी। आजकल फैशन में हम अपने बालों में तेल लगाना तो जैसे भूल ही गए हैं। बालों में तेल लगाना कोई चाहता ही नहीं है। जैसे कि मैं आप लोग को एक एग्जाम्पल दे रही हूँ कि कोई भी पौधा जब आप अपने घर पे लाते हैं तो उसको सही तरीके से उसका देखभाल करते हैं, उसमें पानी देते हैं, उसको देखभाल सही तरीके से करते हैं तो उसकी ग्रोथ अच्छी होती है। जो पौधा होता है बहुत तेजी से ग्रोथ करता है। उसी तरह जब आप अपने बालों की केयर अच्छी तरीके से करेंगे तो आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। आप लोग देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से अपने बालों में मसाज कर रही हूँ। जब आप इस तरीके से अपने बालों में मसाज करेंगे तो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, हेयर फॉल की समस्या है वो भी रुकेगा। तो कोशिश करिए कि आप इस तरह से अपने बालों में मसाज करिए और सर को उल्टा करके अपने बालों में मसाज करेंगे तो आपका हेयर फॉल बिल्कुल रुक जाएगा। यहाँ पर मैं चार से पाँच चम्मच तेल ली थी और मैं अपने पूरे बालों में लगा ली हूँ। आप लोग देख सकते हैं मेरा बाल थोड़ा घना है, लंबा है, तो मैं यहाँ पर तेल ज़्यादा ली थी। अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप थोड़ा सा भी तेल ले सकते हैं। आप उसे लेकर अपने बालों में मसाज करिए। कोशिश करिए कि आप उसे हल्का गुनगुना जरूर करिए। हल्का गुनगुना करके जब आप अपने बालों में मसाज करेंगे तो हेयर फॉल की समस्या आपका दूर होगा। मसाज आपको बिल्कुल हल्के हाथ से करना है, तेज के करेंगे तो ज्यादा हेयर फॉल होगा। हल्के हल्के हाथ से मसाज करिए। आप जो भी तेल ले रहे हैं अपने बालों में लगाने के लिए, जैसे कि नारियल का तेल हुआ, तिल का तेल हुआ, सरसों का तेल हुआ, अगर आप इन सभी को मिक्स करके लगाना चाहते हैं तब भी आप लगा सकते हैं, तब तो और अच्छा है, सभी का गुण आपके बालों में जाएगा। लेकिन आप जो भी तेल यूज कर रहे हैं उसे हल्का गुनगुना करिए, उसके बाद से आप अपने बालों में मसाज करिए तो आपका हेयर फॉल की समस्या बिल्कुल खत्म हो जाएगा। पूरे बालों में मैं तेल लगा ली हूँ, उसके बाद से मैं एक जूड़ा बना करके क्लचर लगा दूंगी। जब भी मैं hair oiling करती हूँ तो पूरी रात के लिए छोड़ देती हूँ ताकि पूरी रात मेरे बालों में तेल लगा रहे और बालों का ग्रोथ अच्छा हो। तो आप लोग को ये वीडियो कैसी लगी हो, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग नेचुरल तरीके से अपने बालों की केयर करके देखिए, मैं गारंटी देती हूँ कि आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी। मेरे फेस पे अभी कोई मेकअप नहीं है और मेरा फेस इतना ग्लो कर रहा है, आप लोग खुद देख सकते हैं। मैं इस समय अपने स्किन की बहुत ज्यादा केयर कर रही हूँ और आप लोग मेरे फेस पे ग्लो देख सकते हैं। कोई मेकअप नहीं है, सिंपल मैं सिर्फ लिपस्टिक लगाई हूँ और कुछ भी नहीं है। तो आप नेचुरल तरीके से अपने बालों की, अपने स्किन की केयर करिए। उस जितना हो सके केमिकल वाले प्रोडक्ट से आप लोग दूरी बनाइए। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।